हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक वीडियो में एक टॉपिक खत्म वाली सीरीज में। वीडियो नंबर 21 है। आज 21 नंबर वीडियो में हम देखेंगे प्रतिशत में प्राप्तांक और पूर्णांक पर आधारित कुछ प्रश्न। ठीक है, प्राप्तांक और पूर्णांक का मतलब ऐसे समझना कि जैसे अगर कोई छात्र कोई परीक्षा देता है तो उसका कुछ एक पूर्णांक होता है, यानी मैक्सिमम मार्क्स होता है, उसमें से कुछ वो नंबर हासिल करता है जिसे ऑब्टेन्ड मार्क्स बोलते हैं। ऐसी कंडीशन में अगर कहा जाए बच्चे ने कितने percentage नंबर हासिल किए तो वो कैसे निकालते हैं वही मैं सिखाऊंगा। ठीक है, वीडियो को पूरा अंत तक देखना अगर सीखना है तो। सबसे पहले आप देखिए, एक सवाल दिया है कि कक्षा 12 का कोई साइंस का स्टूडेंट था, पीसीएम से, फिजिक्स केमिस्ट्री math वाला, जिसका पूर्णांक यानी मैक्सिमम मार्क्स 500 होता है और उसमें प्राप्तांक बच्चे ने पाया 350 नंबर, तो बताओ कितने प्रतिशत अंक हासिल किए। आइए, सबसे पहले आपको दिया गया प्राप्तांक पकड़ना है, उसको 100 से गुणा कर देना है और भाग कर देना है पूर्णांक यानी मैक्सिमम मार्क्स से। यही हो गया आपका आंसर। इसी को हल कर लीजिए, एक जीरो दूसर का जीरो, ठीक है, पाँच से आप डिवाइड कर देंगे, पाँच सत्ते पैंतीस बराबर कितना हो जाएगा, सत्तर परसेंट अंक। कितना हो गया, सत्तर परसेंट, यानी बच्चे ने क्या किया, सत्तर परसेंट अंक हासिल किए। दूसरा सवाल देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कक्षा दस की परीक्षा में एक छात्र ने पूर्णांक यानी 600 अंक, मतलब सॉरी प्राप्तांक जो है 480 अंक हासिल किए, पूर्णांक था 600, ये भी साइंस का स्टूडेंट था यानी mathematics वाला था। ठीक है, तो कितने परसेंट अंक हासिल किए, प्राप्त किए गए अंक को आप ऐसे लिख सकते हो, percentage बराबर प्राप्तांक, ये सूत्र है, ठीक है, हंड्रेड नीचे पूर्णांक, ये चीज आप फार्मूले के तौर पे यूज कर सकते हो हमेशा के लिए। और ये सिर्फ प्राप्तांक पूर्णांक के लिए नहीं, कहीं भी यूज हो सकता है। मान लीजिए दस हजार रुपए है, दस हजार रुपए में से मैंने चार हजार रुपए खर्चा कर दिए, अब बताओ मैंने कितने प्रतिशत रुपए खर्चा कर दिए, कैसे निकालेंगे, जितना हमने खर्चा किया उसको सौ से गुणा कर दो और टोटल जितना था उससे भाग कर दो, ये वहां भी लागू होता है। ठीक है, तो बस आपको थोड़ा सा तरीका पता होना चाहिए। अब यहाँ पे फार्मूले में मान रख दो, प्राप्तांक चार सौ अस्सी है, सौ से गुणा किया, छह सौ से भाग करना है, दो जीरो से दो जीरो निपटा दिया और ये छः अठे अड़तालीस, भैया आपका आ गया अस्सी, कितना हो गया अस्सी परसेंट। कितना, यानी छात्र ने क्या किया, अस्सी परसेंट अंक हासिल किए। अगला चलो नेक्स्ट, लाइट बहुत ज़्यादा होने की वजह से यहाँ चमक होती है। कह रहा मनोज के पास आठ हज़ार रुपये थे, यदि उन्होंने चार हज़ार पाँच सौ रुपये दान कर दिया तो बताओ कितने प्रतिशत रुपए मतलब दान दिया। चलो भैया, जितना थे उसका कितना परसेंट दान किया, तो पहले तो ये देखो कि मनोज के पास कुल रुपए कितना थे, कुल रुपए कितना थे आठ हजार, उसमें से दान कितना कर दिया, चार हज़ार पाँच सौ है ना? दान कितना किया? चार हज़ार पाँच सौ। अभी अभी जस्ट तरीका बताया हूँ, एक टोटल अमाउंट था, उसमें से कुछ एक निश्चित अमाउंट है जिसको हमें यह ज्ञात करना है कि कितना परसेंट है। जैसे नंबर में था, टोटल एक अंक था 600, उसमें से इतने नंबर बच्चे ने पाया तो कितना परसेंट है। तो वही तरीका सेम यहाँ पर भी लगाएँगे, percentage बराबर आप 4500 को गुणा करेंगे 100 से और भाग कर देंगे कितने से, पूरा पूरा यानी 8000 से। तो तीन जीरो यहाँ से आप निपटा दीजिए, आपका ये 450 और नीचे 8 आ जाएगा। ठीक है, 450 को 8 से भाग कर लीजिए, बहुत से बच्चे कर रहे हैं, ठीक है। देखिए इसको करने का एक और भी आसान तरीका, थोड़ा और छोटा कर लो आप। मैक्सिमम किससे, दो से डिवाइड होगा, ये चार से भी हो सकता है क्या? चार एक कम चार नहीं होगा, नहीं दो से ही होगा। तो दो दूना चार, दो दूना चार, दो पंचे दस और ये चार, ठीक है। आ, इनको मैं भाग कर दूं, चार से भाग कर लो। आ, आपको पता है कितना जाएगा ये, फाइनल लिख दूं दशमलव में, देखो चार फतेह चार फतेह अट्ठाईस ज़्यादा हो जाएगा, चार छंग चौबीस, चार पंचे बीस, दो बचेगा हो जाएगा पच्चीस, चार छंग चौबीस, फिर बन जाएगा दस, चार दूना आठ, अब दस में से घटेगा तो दो आएगा, चार पंचे बीस, fifty six point two five percent आएगा। बोलो आया कि नहीं? कैलकुलेटर से भाग कर लो, दो दो पाँच को भाग कर लो भाई साहब, किससे? चार से, सही है बिल्कुल। ऐसे भाग करते हैं। कुछ लोग कहेंगे भाग कैसे कर लिया, भैया भाग करना आपको आना चाहिए, दिमाग में कर लो, हो जाएगा। नहीं आता है तो बताना, मैं ये भी बता दूंगा, है ना, कोई बड़ी बात थोड़ी है। भाग तो ऐसे करते हैं ना, अब फिलहाल इसमें नहीं बताना है। अगला सवाल देखिए, भाग करना आपको आता है ना, बताया हूं, नहीं आता तो कमेंट करोगे तो मैं उसको बता दूंगा। कह रहा है कि मोनी ने दस हजार रुपये ले करके शॉपिंग के लिए जाने का प्लान किया और वो निकल गई भैया। उसमें से चार हजार रुपये के कपड़े खरीद डाले और ढाई हजार रुपये के जूते खरीदे। तो बताओ कितने परसेंट रुपए शेष बचे हैं? भाई लड़कियों की आधी जिंदगी तो शॉपिंग में गुजर जाती है, सबको पता है, उसमें कौन बड़ी बात है। देखो कह रहा है कितने परसेंट रुपए शेष बचे हैं, तो पहले तुम ये जान लो कि बचे कितने। कुल रुपए दस हजार थे, दस हजार थे, खर्च कुल कितने हुए? देखो चार हजार और दो साढ़े छह हजार, छह हजार पाँच सौ रुपये खर्चा हुए। जीरो जीरो दस में से पाँच गया पाँच, नौ यानी तीन, तीन हजार पाँच सौ रुपये बचे हैं। कितने बचे हैं? तीन हजार पाँच सौ रुपये बचे हैं। अब आपको ये निकालना है कि जो तीन हजार पाँच सौ रुपया है ये टोटल दस हजार का कितना परसेंट है, ठीक है, हमें यही निकालना है बस और कुछ नहीं। तो कर लो भैया, ये लो percentage बराबर तीन हजार पाँच सौ जो है दस हजार का कितना परसेंट है, इसके लिए सौ से गुणा करके और दस हजार से कर लो भाग।
यही तो करना है। कर लो भैया, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो निपटा दिया, एक से एक निपटा दिया, ये निपटा दिया। भाई साहब सिर्फ़ पैंतीस परसेंट, कितना? पैंतीस परसेंट, इसका मतलब पैंसठ परसेंट खत्म हो गए। कितना आसान निकला ना ये, पैंतीस सौ को सौ से गुणा किया, देखो चार ज़ीरो ऊपर बन गया, चार ज़ीरो नीचे था, सब कट गया, काम खलास। कितना आसान सवाल है, मैंने सोचा भी नहीं था इतना आसान हो जाएगा, है ना? कोई डाउट है तो बताओ। देखिए ये सीरीज़ मेरी कोशिश है कि आपको बहुत बेहतर रिज़ल्ट दे। एक वीडियो में एक टॉपिक और पाँच सात आठ मिनट का वीडियो होता है, आप लोग बिना बोर हुए देख लोगे। वीडियो को पूरा देखा करिए, कभी डाउनलोड ना करना। इसकी मैं एक प्लेलिस्ट बना दूँगा, पूरा एक सीरीज़ मिल जाएगी आपको। अच्छा रहेगा ना, छोटे छोटे वीडियो और सारी चीज़ें क्लियर, है ना? बताना कैसा लगा है? चलो भैया साहब, महीने की सैलरी है अस्सी हज़ार रुपये, ये काफ़ी हद तक मैच करती है हम लोगों के घर परिवार से, है ना? अस्सी हज़ार रुपये सैलरी है, इसमें एक खर्चा देखो, जिसकी जितनी बड़ी सैलरी उसका उतना बड़ा ईएमआई होता है, उतना बड़ा लोन होता है, ये पक्का। अंबानी को जानते हो ना, लोग कहते हैं बड़ा करोड़पति है, लखपति है, अंबानी का भी ईएमआई जाता होगा करोड़ों में, तुम्हें क्या लगता है? देखो पंद्रह हज़ार रुपये कार ईएमआई, पाँच हज़ार रुपये फ़ोन का ईएमआई, सात हज़ार रुपये अदर खर्चा, दस हज़ार रुपये फ्लैट का रेंट, तेरह हज़ार रुपये स्कूल की फीस और बीस हज़ार रुपये शॉपिंग। अब बताओ कितनी परसेंट की बचत है? बचत प्रतिशत में बताओ। पहले ये देखो बचत हो भी रही है कि केवल बचत ही बताओगे। और देखो कैसे कर लेंगे ना, यहाँ पर लिखेंगे कुल सैलरी बराबर अस्सी हज़ार यानी अस्सी के के मतलब किलो थाउज़ेंड। अब लिखो कुल खर्चा, भाई साहब इनको जोड़ लो, सबको ऐसे जोड़ लेंगे ना हम। देखो पंद्रह हज़ार, पाँच बीस हज़ार, सात सत्ताईस हज़ार, तीन तीस दस चालीस हज़ार, दस पचास हज़ार और ये पचास बीस सत्तर हज़ार, कितना हो गया? सत्तर हज़ार रुपया। टोटल खर्चा सत्तर हज़ार रुपया। तो बचत कितना है? दस हज़ार रुपया। ये भी कहने के लिए ही है, ये भी कहीं दवाई पाती में लग जाएगी, यही होता है ना सैलरी में। अब क्या है, कह रहा है कितने परसेंट बचा, यानी सिंपल सा जो दस हज़ार है भाई साहब, हमें यही निकालना है कि ये दस हज़ार अस्सी हज़ार का कितना परसेंट है, बस यही निकालना था, डायरेक्ट नहीं कह रहा था। बस ये दस हज़ार जो है अस्सी हज़ार का कितना परसेंट है, सही है। दो जीरो तीन जीरो, देखो चार जीरो निपट गए, क्यों भैया? मस्त जबरदस्त। दो से इसको डिवाइड कर दो चाहे तो आप, नहीं तो ऐसे भाग दे लो, चार से डिवाइड हो जाएगा पच्चीस, कितना आएगा? साढ़े बारह परसेंट। कितना? साढ़े बारह परसेंट। परसेंट पहले लगा है तो मत लगाओ बाद में भाई साहब। पच्चीस का आधा साढ़े बारह होगा ना, चार से काट दिया, चार दूना आठ, पच्चीस आ गया, यानी साढ़े बारह परसेंट बच रहा है। ये है बचत। बारह परसेंट भी बच जाए जिसका ना बहुत है आज के टाइम में जनाब, दो ही परसेंट नहीं बचता है।
तो कमेंट करके मुझे बताइए, इसमें कोई कमी लगी, कोई सुझाव शिकायत तो मुझे बताओ। ऐसे छात्र जो गणित को सीरियसली सीखना चाहते हैं उनके लिए 25 सितंबर से इसी न्यू बैच आ रहा है। हो सकता है ये वीडियो आप 25 सितंबर के बाद देख रहे हैं तो इसमें डेट मैं वैलिडिटी हो सकता है ऑफर का बढ़ा दूं, तो आप एक बार इंक्वायरी कर लेना। इसमें बिल्कुल जीरो से गणित सिखाने की पूरी फुल गारंटी है। नीचे मोबाइल नंबर चल रहा है, संपर्क करें। ये सारे फीचर मिलेंगे आपको, इसमें आप live class भी कुछ अटेंड कर पाएंगे। लेकिन एक बात याद रखना, सौ बात की एक बात, अगर आपका टारगेट गणित सीखना है तभी ज्वाइन करें। मेहनत करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, सिखाने की मैं पूरी गारंटी लेता हूँ, बशर्ते आप पढ़ने की गारंटी लो कि मैं पढ़ूंगा और नोट्स बनाऊंगा। ठीक है, धन्यवाद। वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, शेयर जरूर करना।